नमस्कार दोस्तों, आज लेके आए आपका हिस्ट्री कल्चरल एंड डाइवर्सिटी में जो पूछा गया था आपको Vinoba यूनिवर्सिटी सेमेस्टर फोर के एग्जामिनेशन में, वो करवाएंगे आपको 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का। आपको बहुत कुछ नॉलेज मिलेगा हिस्ट्री और भी GK का कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट में। देखिए स्टार्ट करते हैं। देखिए नंबर फर्स्ट क्वेश्चन पे, हाँ वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट अवश्य कर दीजिएगा और चैनल में फर्स्ट टाइम हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। क्वेश्चन फर्स्ट करता है, डुरंड कप संबंधित है। Durand cup is related to संबंधित देखिए आपका फुटबॉल से है। डुरंड कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित आपका खेल होता है। आइए क्वेश्चन नंबर टू आता है, इनमें से कौन भारत का उड़न सिख के नाम से जाना जाता है? देखिए आपके ऑप्शन यहाँ दिए थे मिल्खा सिंह, संतोष यादव, मिथाली राज, पीवी सिंधु। तो उड़न सिंह के नाम से जाना जाता है मिल्खा सिंह को, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे भी आपके शिफ्ट में पूछ सकते हैं, RRB, NTPC, SSC, group D, JSSC, कहीं भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसी कारण से आप देख लीजिएगा और आने वाले जो Vinoba Bhave फोर एग्जाम देंगे उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन रिपीट करेंगे। थर्ड कहता है, इनमें से कौन विश्व का सबसे लंबा महाकाव्य है? याद रखिएगा महाभारत जो है longest epic in the world है, याद रखिएगा महाभारत। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। किस गुप्त शासक द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया, सेटअप किया गया था? देखिए ऑप्शन ए चंद्रगुप्त, बी समुद्रगुप्त और सी आपका कुमारगुप्त फर्स्ट और डी है कुमारगुप्त टू। तो किया था स्थापना कुमारगुप्त वन ने। क्वेश्चन फाइव देखिएगा, किस प्राचीन महाजनपद की राजधानी तक्षशिला थी? तो गंधार की थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। इतना आपको ध्यान में रखना है दोस्तों कि जितने भी क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट है और आपको हम आंसर यहाँ पे टिक करके सामने कर दे रहे हैं ताकि आप मिला भी सकते। जो ये लोग Vinoba Bhave यूनिवर्सिटी फोर का एग्जाम देके आए होंगे उन लोग चेक कर ले फोर्टी में कितना आप सही कर पाते हैं। आपको जस्ट लाइक इस तरह का एक आंसर की बताया जा रहा है। आइए आते हैं नंबर छह की ओर। कौन सा भारतीय शहर कुसुमपुर के नाम से जाना जाता है? तो कुसुमपुर के नाम से जाना जाता था आपका शहर पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र यानी कि पटना, पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्र था, उसी को जाना जाता था कुसुमपुर के नाम से। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन आपका कहता है, भारतीय इतिहास के किस काल में दशमलव पद्धति का आविष्कार हुआ? देखिएगा गुप्त एज यानी गुप्त काल में जो है भारतीय इतिहास के दशमलव पद्धति पद्धति यानी कि डेसिमल सिस्टम का आविष्कार इन्वेंटेड जो है गुप्त एज में, गुप्त काल में हुआ था। इतना आप रखिएगा, हुआ था ये गुप्त काल में स्टार्ट हुआ था, ये आपको याद रखना है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। एट नंबर कहता है कि हड़प्पा सभ्यता में गृह निर्माण में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता था? मतलब घर बनाने में किस चीज का प्रयोग होता था? तो होता था ईंटे का, ब्रिक का होता था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। देखिए नाइन पूछा गया था आपको, कि चौथी बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी, मतलब किस राज्य में चौथी बौद्ध संगीति fourth Buddhist council was held at A Bengal, B Kashmir, C Rajasthan, D Madhya Pradesh. देखिएगा मध्य प्रदेश में हुआ था, चौथी बौद्ध संगीति मध्य प्रदेश में आयोजित हुई थी। आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर देखिए टेन कहता है आपका शतपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है? तो आपका ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद संबंधित है। मीन्स टेंथ का option number B correct answer हो जाएगा। और ध्यान दीजिएगा यजुर्वेद आपका जो है गद और पद के बारे में बताया जाता है। सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है। सामवेद संगीत के बारे में बताया जाता है। अथर्ववेद में जादू टोना के बारे में बात होती है। तो शतपथ ब्राह्मण होता है आपका यजुर्वेद से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। ये क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है कि कला की गंधार शैली विकसित हुई थी, तो याद रखिएगा कुषाण एज से, कुषाण काल से हुआ था विकसित आपका कला की गंधार शैली कुषाण एज से। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। देखिए नंबर ट्वेल्व कहता है, ट्वेल्व कहता है मोहम्मद गौरी पहली बार किस शासक से पराजित हुआ, मिस हारा था? तो आपको याद रखिएगा पृथ्वीराज चौहान से हारा था। याद रखिएगा तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें से मोहम्मद गौरी को हार का सामना करना पड़ा था। पृथ्वीराज चौहान से वो हारा था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन का प्रथम युद्ध में। आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है देखिएगा आपका किस पाल शासक ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? अब कीजिएगा धर्मपाल ने स्थापना किया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल के द्वारा किया गया था। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, हर जगह पूछे जाते हैं और अरबी एनटीपीसी में हर जगह पूछने वाले क्वेश्चन है। मतलब ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पक्का आम जैसा है आपके सामने। देखिए किसने अलाई दरवाजा का निर्माण कराया था, बनवाया था? तो देखिएगा अकबर ने बनाया था। निर्माण किसने करवाया अलाई दरवाजा का निर्माण? तो अलाई दरवाजा का निर्माण अकबर के द्वारा कराया गया था। और दरवाजा कहाँ पे है? तो यूपी के आगरा में स्थित है अलाई दरवाजा। और दीन है इलाही का स्थापना अकबर ने उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में, पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में किया था। मां चौदह वर्ष की उम्र में अकबर ने राजगद्दी पर बैठ गया था। याद रखिएगा पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में और पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी पानीपत का द्वितीय युद्ध अकबर और हेमू के बीच, जो अकबर को जीत मिली थी। और अंततः सोलह सौ पाँच ईस्वी में अकबर की मृत्यु हो गई थी सोलह सौ पाँच में। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है आपका who has written Kitabul Hind. किताबों को लिखा गया था तो अल बरूनी ने लिखा था, किताबुल हिंद लिखा गया था अल बरूनी के द्वारा। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। क्वेश्चन सोलह कहता है गुलबदन बेगम ने किसके अनुरोध पर हुमायूं नामा लिखा? तो हुमायूं नामा अकबर के रिक्वेस्ट पर, अकबर अकबर के जो अनुरोध पर गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा लिखा था।
याद रखिएगा गुलबदन बेगम जो है हुमायूं की बहन थी और अकबर जो है वो हुमायूं नामा का, हुमायूं का बेटा था। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कहता है, सेवनटीन क्वेश्चन नंबर कहता है, देखिएगा तालीकोटा युद्ध का परिणाम किस साम्राज्य की समाप्ति थी? मतलब साम्राज्य का खत्म हो गया था तालीकोटा युद्ध के द्वारा। तो देखिए बीजापुर समाप्ति, देखिए इसका एक और नाम रखिएगा विजयनगर। बीजापुर का एक और नाम होता है, याद रखिएगा विजयनगर, कंफ्यूजिंग नहीं करना है। बीजापुर का एक और नाम है विजयनगर। तो तालीकोटा युद्ध का परिणाम विजयनगर की समाप्ति थी, विजयनगर समाज का खत्म पतन हो गया था। और विजयनगर का स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हसन छत्तीस ईस्वी में जो है आपका हसन गंगू के छत्तीस ईस्वी में स्थापना किया गया था और इसकी राजधानी आपकी हम्पी थी। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की और क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए कहता है आज़ादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन थे? तो जेबी कृपलानी जो है आज़ादी के समय भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन उन्नीस की ओर। ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है आपका आजाद हिंद फौज की स्थापना किस देश में हुई थी? तो आप देखिएगा सिंगापुर में हुआ था आपका आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में हुआ था। और किसने किया था? देखिएगा सुभाष चंद्र बोस के द्वारा आजाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी सिंगापुर में। और याद रखिएगा कि आपका सुभाष चंद्र बोस जयंती प्रत्येक तेईस जनवरी को मनाई जाती है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है पवनार आश्रम किस सामाजिक कार्यकर्ता से संबंधित है? तो Vinoba Bhave संबंधित है। पवनार आश्रम संबंधित है Vinoba Bhave से। याद रखिएगा Vinoba Bhave एक यूनिवर्सिटी है, Vinoba Bhave के नाम से बना है। यूनिवर्सिटी आपका हजारीबाग में स्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुई थी Vinoba Bhave यूनिवर्सिटी की। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहता है किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव ग्रहण किया था? आइए आते हैं ऑप्शन में, इसका आंसर हो जाएगा देखिए उन्नीस सौ तीस ईस्वी में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का मांग किया था उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर। क्वेश्चन बाईस कहता है भारत विभाजन के लेखक कौन थे? मतलब इंडिया डिवाइडेड के लेखक जो थे वो राजेंद्र प्रसाद जी थे। इंडिया डिवाइडेड के लेखक कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। और राजेंद्र प्रसाद रखिएगा ये भारत के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे राजेंद्र प्रसाद, जो लिखे थे इंडिया डिवाइडेड। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी देखिए आया था आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? याद रखिएगा स्वामी दयानंद सरस्वती को कहा जाता है आर्य समाज का संस्थापक। और पूछेगा जब ब्रह्म समाज का कहना होगा अब राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। अब स्वामी दयानंद सरस्वती जो है आर्य समाज का स्थापना कब किए थे? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में आर्य समाज का स्थापना हुआ था। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर।
देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस कहता है, ट्वेंटी फोर नंबर कहता है मूलतः किस भाषा में हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ लिखे गए थे? संस्कृत भाषा में लिखा गया था, हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया था। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर समर्पित किसे? याद रखिएगा माउंट आबू जब भी बोलेगा दिलवाड़ा मंदिर तो समझ लीजिए पहला जैन से है। अब देखिए ऑप्शन में है आदिनाथ, गौतम बुद्ध, महावीर और बाहुबली। इसका सही उत्तर हो जाएगा देखिए महावीर संबंधित होगा, आने के option number E, option number C हो जाएगा आंसर, महावीर संबंधित है, दिलवाड़ा मंदिर संबंधित है आपका महावीर से। और महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर और अंतिम तीर्थंकर थे। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। देखिए 26 पूछता है बुद्ध का जन्म हुआ था। देखिएगा बुद्ध का जन्म आपका लुम, बुद्ध का जन्म देखिए आपका लुम्बिनी में हुआ था। और लुम्बिनी कहाँ है? देखिएगा लुम्बिनी जो है आपका नेपाल में है, वहीं पे लुम्बिनी में जन्म हुआ था गौतम बुद्ध का। और गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। क्वेश्चन नंबर 27 कहता है किसे भारत की राजधानी धार्मिक राजधानी कहा जाता है, रिलीजियस कैपिटल ऑफ इंडिया कहा जाता है। और देखिएगा वाराणसी को कहा जाता है धार्मिक राजधानी कहा जाता है वाराणसी को। पूछ सकता है वाराणसी किस नदी के किनारे स्थित है, तो गंगा नदी के किनारे स्थित है आपका वाराणसी। आइए आते हैं क्वेश्चन, वाराणसी कहाँ पे है, तो वाराणसी आपका यूपी स्टेट में है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। क्वेश्चन नंबर 28 बोलता है देखिए झारखंड की प्रथम कार्यालयी भाषा कौन सी थी? कार्यालय मतलब ऑफिशियल लैंग्वेज, तो हिंदी जो है झारखंड की प्रथम ऑफिशियल लैंग्वेज कार्यालयी भाषा है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। क्वेश्चन नंबर देखिए 29 कहता है जय संगीता पुराना नाम है किसका था? जय संगीता पुराना नाम आपका महाभारत का पुराना नाम था जय संगीता। महाभारत नाम सुने, उसका पुराना नाम जय संगीता था। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका 30 की ओर। देखिए 30 नंबर कहता है भारत में पहली मानव प्रतिमा किसकी, भारत में पहली मानव प्रतिमा जिसकी पूजा हुई थी? देखिए बुद्ध का सबसे पहला जो है मानव की प्रतिमा वो बुद्ध की पूजा की गई थी, तो 30 का option number C correct answer हो जाएगा। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 31 की ओर। 31 नंबर कहता है जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो आपका थे ऋषभदेव। आइए देखिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव ही संस्थापक ही माना जाता है ऋषभदेव को जैन धर्म का। देखिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस कहता है सिखों के दूसरे गुरु थे आपका गुरु अंगद थे। याद रखिएगा सिखों के दूसरे गुरु गुरु अंगद, और सिख धर्म के प्रथम गुरु गुरु नानक जी वही संस्थापक माना जाता है। सिख धर्म के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह, और सिख धर्म के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी थे, और सिख धर्म के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव थे। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका तैतीस की ओर।
इस नंबर कहता है इनमें से कौन छोटा नागपुर से संबंधित सभा का सदस्य था? तो राम नारायण सिंह जो है, छोटा नागपुर सदस्य का सदस्य कौन था? राम नारायण सिंह था। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। देखिए थर्टी फोर नंबर आपका कहता है कि मीनाक्षी मंदिर अवस्थित है। याद रखिएगा मीनाक्षी मंदिर मदुरै में स्थित है। मीनाक्षी मंदिर मदुरै में स्थित है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की ओर। देखिए पैंतीस नंबर कहता है सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह स्थित है, तो अजमेर में स्थित है। कहाँ है और अजमेर कहाँ है आप याद रखिएगा, अजमेर आपका राजस्थान में स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा कि ख्वाजा मोइन चिश्ती कहाँ है, तो अजमेर, अजमेर राजस्थान राज्य में है। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। छत्तीस कहता है, देखिएगा भारत का दूसरा, दूसरा बड़ा धर्म कौन सा है? देखिएगा दूसरा बड़ा धर्म जो है वो इस्लाम है, यानी कि option number B correct answer हो जाएगा। सबसे बड़ा भर धर्म जो है वो इस्लाम है। प्रथम बड़ा धर्म भारत का कौन है? तो हिंदू है। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस की ओर। इस नंबर कहता है भारत के मुख्यतः एक राज्य में ओनम मनाया जाता है, वह है कौन सा है? देखिए केरल में। केरल में जो है मुख्यतः ओनम का त्यौहार मनाया जाता है। एक ओनम त्यौहार है जो कि मनाया जाता है केरल राज्य में, और केरल की भाषा है मलयालम, ये भी आपको याद रखना है। आइए, और केरल का राजधानी है तिरुवनंतपुरम। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर। देखिए अड़तीस नंबर कहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में कितने राष्ट्रीय अवकाश घोषित हैं? याद रखिएगा तीन राष्ट्रीय अवकाश घोषित हैं। कौन कौन? एक छब्बीस जनवरी से कहते हैं रिपब्लिक डे, पंद्रह अगस्त से बोलते हैं इंडिपेंडेंस डे, और होता है दो अक्टूबर आने की गांधी जयंती। ये तीन जो है नेशनल हॉलीडेज हैं, राष्ट्रीय अवकाश घोषित किया गया है, छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त और दो अक्टूबर। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर उनचालीस कहता है आपका, निम्न में से किस राज्य का नृत्य कुचिपुड़ी है? Kuchipudi is dance drama of which of the following state. याद रखिएगा कुचिपुड़ी जब पूछेगा तो आंध्र प्रदेश का जो है वो नृत्य यानी कि डांस जो है वो आंध्र प्रदेश का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश का राजधानी है आपका अमरावती, पहले था आपका हैदराबाद, जब तेलंगाना बन गई आंध्र प्रदेश से तो इसका राजधानी बन गई अमरावती और तेलंगाना की राजधानी हो गई हैदराबाद। और हैदराबाद देखिए तेलंगाना से, और देखिए आपका तेलंगाना हैदराबाद आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था दो जून दो हज़ार चौदह को, ये भी याद रखिएगा। ये थे आज का लास्ट और क्वेश्चन नंबर फोर्टी की और बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सृजनात्मक कला के लिए सोनल मानसिंह प्रसिद्ध है। एक सोनल मानसिंह जो एक लेडीज है, महिला है, जो कि डांस के लिए प्रसिद्ध है, फेमस फॉर डांसर, एक डांसर है आपका सोनल मानसिंह प्रसिद्ध आने की वो एक क्रिएटिव है डांस के लिए। तो आपको फोर्टी क्वेश्चन अच्छा लगा होगा, अभी तक लाइक नहीं, लाइक शेयर और कमेंट अवश्य कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको थैंक यू.